तो बहराईस एक अच्छे कबर आई है बहराईश में वन विभा को आखिरकार एक बड़ी काम्याबी मिल गए जिस आदम खोर की तलाश में तमाग टीमे लगी थी पाच्वे भेड़ी को पिंचरे में कैद कर लिया गया है हम आपको बता दें कि कड़ी मेहनत का नतीजा ये रहा कि आखिरकार ये आदम खोर शिकंजी में फसी गया हलाकि अभी एक और आदम खोर की तलाश इस वक चल रही है उसको भी ट्रात करने की कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से उसे पकड़ लिया जाए तो उस पूरे इलाक चुका है दस लोगों की जान ले चुका है पैतालिस से जादा लोग के इसके हमले में खायल हुए लेकिन अब ये वनवभा के शिकंजे में फस चुका है अब लिए निशी तोर पर एक लाग से जादा ग्रामिडों ने रहात की सांस ली है और रहात की सांस हो भी क्यों ना क्योंकि लगातार इस शेत्र में भेडिया की देशत बनी हुई थी कभी खबर आ रहे थी कि भेडिया च्छत पर जा रहा है कभी खबर आ रहे थी कि भेडिया ने यहां हमला किया है कभी खबर आ रहे थी कि भेडिया ने जो है पश्वों पर हमला कर दिया है तो तमाम तर्केती खबरों के बीच में आखिरकार आज सुबह जब भेडिय को पक कर जाएगा कैमेरा परसंद गोपी गिरी के साथ उमेश्री वास्तों नीजी एटीन बहराईच अब एक बार फिर से देखे यह एक्स्रूसिफ तस्वीरे की तिस्तरे से इसको पिंगरे में कैद करके रखा गया है और सभी ग्रामीर बहुत खुश हैं एक लाक से ज्यादा ग् गाउं में भूम करके अटाक कर रहा था कभी बक्री और कभी पश्मों पर भी एटाक करता था यह पांचवा भेडिया ट्राक पर लिया गया है और इस भेडिया को आप देख सकते हैं कि आप ये भेडिया कितना शांस दिख रहा है बिलकुल शांस पिंजरे में बैठा प्रुबा और सिसया चूला मली सही तमाम गाओं में भूम रहते और लगातार यहां ड्रोन उला करके भीडिये को पकलने की कोशिश की जा रही थी लेकिन वन विभाग की अधिकारी रेनु सिंग का कहना है कि ड्रोन की वज़े से भेडिया इतना समझदार प्राली है कि वह सम और वन भाग की टीम ने ठर्मल ड्रोन का सहरा नहीं लिया बलक्ती फग चिनों का सहरा लिया और जो डेली के सी वल्हेश अल्वेर मेन पकड़ा गया रहर देखे पाँचवा भीडिया पकड़ा गया है हमने छे पकड़ने की बात कही गई थी उसमें पाँच पकड़ लिए हैं एक अभी भी फरार है भगा हुआ है और उसको भी हम जल्द ही पकड़ लेंगे जब हमारा सही टाइम आएगा उसका खराब टाइम आएगा तभी आएगा तो लोग हम जिल्ड कर रहे हैं एक हमारी टीम है जो है कुछ यहां पर हमने कुछ कि लाएपर लोगों को रखेंगे न्यवानार लेंगे कि ISी कहा जायए गया एक कहा जाता था एक लंगडा बेडिया एक एलपा है ये सही सलामत है लोगों के जो चेहरे थे वो डरे हुए थे सहमे हुए थे लेकिन आज जब चौथे के बाद पांचवा भेडिया पकड़ा गया तो उनके चेहरे पर एक मुस्कान थी एक काम्याबी वन विभाग के चेहरे पर भी थी लेकिन सुकून तब तक नहीं मिलेगा जब तक कि छठा भेडिया पकड़ा नहीं जाएका जैदिके न्यूज एचिन के चीन को भी बहुत सुकून है कि आखिरकार तगला सरदार जिसे भेडियों का तगला सरदार कहा जा रहा था वो पकड़ा गया है ग्रामिनों को चेहरे पर यकीनन मुस्कान आ गई है सभी खुश है और आब इ अब भी आ पर पहुंची हुई थी दिएफो यहां पर पहुंचे हुए थे वह सभी आप पर रवाना हो रहे हैं अभी आपर उदिकारी मौझूद है और गामिनों से हम बात कर लेते हैं सीधा आप बताइए आज कितनी खुशी का दिन है कितनी खुशी का चाल रहे है आप लोग बहुत प्रसंद है वेड़ों का आतंग जो है धीरे-धीरे कम हो रहा है हम लोग यह के आतंग से रात में शही ढंक से शोनी पाते थे आद पाच्वा भेडिया जो है पकड़ा गया है लेकिन अभी कुछ भेडिया बाकी है तो भेडियों का जो लगला सरदार है जो अभी फरार है ऐसा डियेफों कह रहे हैं उसे जल्द पकड़ लिया जाएगा आप लोगों की मुस्कान थोड़ा सा चेरे में टेंशन कम होई है रहत मिली है और आप लोगों बली मदद की है वन विभाग की लगातार आप लोगों सुचनाए दे रहे थे और आज भी जब भेडिया पकडा गया तो यकीनन आपवों की सबसे बड़ी मदद वन विभाग को थी हम लोग कभी कोई सूचना मिलती थी हम लोग बन विभाग को सूचना देते थे तुरंत बन विभार के जो अधकारी हैं वो हम लोगों की सिवा में तुरंत तक पर हो जाते थे कल बारिश हुई नीज ये टिन लगातार इस ख़बर को दिखा रहा था कि बारिश की वह ऐसे मामने पानी गया होगा पानी चाने की वज़े से ये बाहर आया होगा तो बार तभी आया जब मामने पानी गया तो बारिश एक बड़ा रोल प्ले की इस बेडिया को पकड़ने में ते बहुत अच्छा हुआ अब तो मुस्कुरा दो बच्चों के चेहरे पर भी मुष्कान है कितना खुश है अब बहुत सुकुन मिल रहा है एक पकड़ा गया और एक जो फरार है वह भी पकड़ा जाएगा वह जल्ड़ाइगा तेके इन ग्रामीडों के चेहरे की मुष्कान आप देख सकते हैं कि किस तरह से ग्रामीड मुष् लुद हैं हम डिएफो साथ के पास एक बार फिर से चलते हैं और बात करते हैं सर मैं देख रहा हूं कि घ्रामीडों के चेहरे पर मुष्कान है बहुत खुश हैं हाँ क्यों नहीं अपने बच्चे खुए हैं और सब के चेहरे पर आप लोग भी खुश दिखाईगे रहे है हम सब का अभियान था आप लोगों का भी इसमें एक है आप लोग इस तरीके से बार बार पूछते रहते थे कि यह को सहाब अगला कब पकड़ा जाएगा तो हमें भी लगता था कि हमको जल्दी पकड़ना चाहिए यह हमारे सर न्यूज 18 के कैमरे में कल भेडिया इसी इला बहुत बड़ा रोल है इस भेडिया को पकड़ानी हमने कल उसको तो हमने नहीं देखा आपने क्या दिखाय था लेकिन अकली इतना में बैस्त रहता हूं आप देशन में हम खुद हमें लगता है कि महनों दो महने हो गए हमने समाचार तक नहीं सुने हैं तो हम अकली कल जो ह जो है पागमार का हम झोड़ रह rasa क्योंकि दिक्कत क yay रही थी कि जो हां दिकत क्या रही थी कि ग्रोन कंड़े से अगर कोई चीज चमकता हुआ लोजिए होता था तो जारी कर नीचे छुपे होने कालर क्या छुपा यह असपस नहीं है नहीं रहा है तो हम लोग आंद में यह सोचे चलो ढोडते हैं कहीं परमार कही मिल जाए टो परमार्क धोडते ढोंडते लगभग तीन घंटा चार घंटे हम लोग महनद झीए और मिल गया पर्मार्क जहां आप खड़े हैं इसी के जिधर हमारा मुह है इसी साइड में लगभग आप कह सकते हैं कि दो किलोमेटर दूर यहां से पर्मार्क जाएं आपका जो अगला जो बेडिया एक और है इसका पकला जाना शेश है उसके लिए आप लोग प्लानिंग कर रहे हैं और यह माना जाए कि बहुत जल्द चंद घंटों के अंदर या फिर एक दो दिन के अंदर उसको भी पकल लिए जाएगे हाँ बिल्कुल बिल्कुल बहुत धनिवाद आपका डीएफो साब जो लगातार ग्राउंड जीरो पर डठे रहे और कॉंटिनुवस यहां पर ऑपर प्रिशन चलाते रहे और न्यूज येटीन की टीम ने भी लगातार दिखाया था किस तरह से भेडिया कैमरे में कैद हुआ न्यूज येटीन के कैमरे में भी भेडिया कैद हुआ था और न्यूज येटीन के कैमरे में भेडिया कैद के जाने की तस्वीर देखकर वन विभ सभाग ने उस इलाखे को ट्राप किया और उस इलाके में परग चिंद्धों को तलाषने की कोशिश कि जिए इलाके में सिसभया चुडा मडी के मेही इंदो नुज 18 की वीडियोन फीमज ने हम लोगह सेब का से इने वोगह स restriction कमेरे टीम ने आखिरकार पग चिन्दों को ट्रेस किया और अंतता वो भेडिये तक पहुंच गए जाल इचाया गया जिस लाके में लगातार दिन रात एक करके भेडिये को तलाश कर रहे थी ग्रामड भी उनका सहयोंग कर रहे थे और आपने भी वहां से जवर्दस रिपोर्टिं के लेडिये